हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं Virad Dubey आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे इस YouTube channel selection mentor में। दोस्तों, आज जो हम current affairs पढ़ने जा रहे हैं वो 21 और 22 अप्रैल की है और इस 21 और 22 अप्रैल की current affairs से डेट से जितने भी इंपॉर्टेंट जो सेक्शंस होंगे उसको हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे होंगे, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होंगे वो यहाँ पर पढ़ रहे होंगे। और दोस्तों, इस वीडियो की जो पीडीएफ है, इस पीडीएफ को अगर आप पाना चाहते हैं तो नीचे जो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर्स दिए हुए हैं, आप उनमें में से किसी पर भी जुड़ जाइए और आपको पीडीएफ मिलती रहेगी। और दोस्तों ध्यान रखेंगे, ये पीडीएफ जो है वो यूपीएससी, यूपीएससी, UPPSC और जो प्रेजेंट टाइम में लेखपाल की वैकेंसी निकली है इनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए पूरा का पूरा current affairs का सेशन ज़रूर देखिएगा। और सेशन अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। दोस्तों, छोटी सी एक और बात है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। इसमें हम लेखपाल की तैयारी जो है वो कल यानी 24 अप्रैल 2020 से इसकी तैयारी लगातार कराना शुरू करने जा रहे हैं। बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल शुरुआत से इसकी तैयारी होगी, इसलिए वहाँ पर जुड़ने के लिए भी आप इन्हीं कॉन्टैक्ट नंबर का प्रयोग कर सकते हैं और किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप वहाँ से जुड़ सकते हैं हमसे। तो चलिए आज का current affairs शुरू करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। और पहला क्वेश्चन जो है उसमें पूछा गया है, when was World Art Day celebrated every year? हर साल विश्व कला दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट हो सकता है ये सब छोटे छोटे क्वेश्चंस UP LEKHPAL के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो विश्व कला दिवस जो हर साल मनाया जाता है वो मनाया जाता है हर साल 15 अप्रैल को, ठीक है। तो ये आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना है। आगे जरा इसकी डिटेल देखते हैं। लिखा है, to celebrate the fine art and to promote awareness of creative activities world wide, the International Association of Art यानी आई ए ए या आई आई ए आई ए पी जिसको बोल सकते हैं, partnered of United Nations Educational Scientific and Cultural Organization has declared the World Art Day on 15th April। अब आपसे पूछा सकता है कि वर्ल्ड आर्ट डे जो हम 15 अप्रैल को मनाते हैं ये किसके द्वारा घोषित है? तो ये घोषित है यूनेस्को के द्वारा। सबसे पहली बात तो यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है? यूनेस्को का फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पर लिखा हुआ है ना, सॉरी हाँ, United Nation Educational Scientific and Cultural Organization, ठीक है। तो ये आपको यूनेस्को के द्वारा दिया जा रहा है और इसके साथ में पार्टनरशिप किसने करी है? आई ए ए ने करी है, ठीक है। यानी आई ए ए मतलब इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ आर्ट। तो फाइन आर्ट को बढ़ावा देने के लिए और दूसरी जो कलाएं हैं और क्रिएटिविटी जो है उसको पूरे विश्व में बढ़ावा देने के लिए यूनेस्को के साथ मिलकर के आई ए ए ने क्या किया है, वर्ल्ड आर्ट डे मनाया है। और वर्ल्ड आर्ट डे कब मनाया गया? 15 अप्रैल को, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट लिखा है, name the union culture minister who has launched national list of intangible culture heritage यानी ICH in April 2020। उस केंद्रीय संस्कृति मंत्री का नाम बताइए जिन्होंने या जिन्होंने अप्रैल 2020 में अमर्त संस्कृत विरासत, इसी को इंटेंजेंट, इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज बोला जाता है इंग्लिश में, कि राष्ट्रीय सूची लॉन्च करी है। तो ये मंत्री का नाम है यहाँ पर प्रहलाद सिंह पटेल। क्या नाम है इनका? प्रहलाद सिंह पटेल। दोस्तों इस जितनी भी current affairs यहाँ पढ़ा रहे हैं इसको पूरा देखा करिए। अगर आप इसे सोचते हैं हम स्किप कर देंगे बाद में देखेंगे तो डेफिनेटली आप इसे बाद में नहीं देख पाते हैं। एक बार मन लगा के ध्यान से देखिए, लिखिए और अपने नोट्स इसके लिए बनाइए, ठीक है। इसको और अच्छी तरीके से प्रिपेयर करने के लिए आप बार बार रिवाइज कर सकते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स जो है एक दूसरे से पूछ सकते हैं, ठीक है। और पीडीएफ लेकर के उसमें इसी तरीके से टिक लगा के पढ़ा करिए, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर मैंने आपको बता दिया, प्रहलाद सिंह पटेल। तो Prahlad Singh Patel, the union minister of culture and independence charge, launch the national list of intangible cultural heritage of India in New Delhi with the aim to create awareness about the various intangible culture, uh, heritage sites from different states of India at national and international level and ensure the protection. तो यहाँ पर आपको पता चल गया है कि प्रहलाद सिंह जी ने क्या किया है। उन्होंने, अ, तमाम कह सकते हैं कि यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट बताया गया कि एक लिस्ट जारी करी है उन, अ, हेरिटेज प्लेसेस की जो इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से यानी नेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से इंटरनेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं, हेरिटेज साइट्स हैं, और उनके प्रोटेक्शन के लिए पूरा जो है ध्यान देने के लिए इस लिस्ट को जारी किया गया है। Find the Indian ministry which has formulated colour codes for lockdown 2.0, यानी सेकंड जो लॉकडाउन हुआ है के लिए भारतीय मंत्रालय ने रंग कोड यानी रेंज, अ, रंग कोड जो है वो रेड ऑरेंज ग्रीन जोन तैयार किए हैं। तो आपको बताना है कि वो मिनिस्ट्री कौन है जिसने ये तैयार किया, वो मंत्रालय का नाम बताना है आपको। तो ये मंत्रालय कौन सा है? ये मंत्रालय है ministry of health and family welfare, ठीक है, ministry of health and family welfare. तो आगे लिखा हुआ है ministry of health and family welfare यानी M O H F W formulated a new set of guidelines for the, uh, notice wide lockdown 2.0 और स्मार्ट लॉकडाउन, इसको स्मार्ट लॉकडाउन भी कहा गया है। सेकंड वाला जो लॉकडाउन है स्टार्टेड, अब देखिए सेकंड लॉकडाउन कब से कब तक स्टार्ट हुआ है, ये स्टार्ट हुआ है ट्वेंटी अप्रैल से और कब तक रहेगा, थर्ड ऑफ मई तक। तो अब आपसे मेरा यहाँ पे क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में आप सब लोग बताएंगे, कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे कि फर्स्ट लॉकडाउन जो था वो कब से कब तक था। इस तरीके के छोटे छोटे क्वेश्चंस कोविड नाइन्टीन से आ सकते हैं, इसलिए ध्यान रखेंगे फर्स्ट लॉकडाउन कब से कब तक रखा गया, ठीक है, ये चीज़ आपको बतानी है। आगे है it It decided to divide all Indian districts into hotspot. देखिए तीन तरीके के जोन में इसको डिवाइड किया गया है। हॉट स्पॉट जो हैं वो रेड जोन्स हैं, नॉन हॉट स्पॉट जो हैं वो ऑरेंज जोन है, यानी यहाँ मरीज तो हैं लेकिन हॉट स्पॉट नहीं है बहुत ज़्यादा। एंड ग्रीन जोन जो है वो इसके लिए भी कहा गया है green zones on the basis of absolute number of cases and the spread growth in in the case. तो इस तरीके से तीन जो कह सकते हैं रंग यूज़ किया गया, वो तीन रंग कौन कौन से हैं? वो रंग हैं लाल, लाल होने के अलावा ऑरेंज यानी कि नारंगी, और नारंगी के अलावा हरा। ये तीन जोन में पूरे इंडिया के जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं सबको डिवाइड करने की बात कही गई है। अगला क्वेश्चन है, what is the revised loss coverage of micro loan defaults under credit guarantee fund for micro units scheme, यानी C G F M U. Micro unit scheme के लिए क्रेडिट गारंटी फंड के तहत माइक्रो लोन डिफॉल्ट्स के लिए संशोधित नुकसान की कवरेज क्या है? तो ये जो नुकसान की कवरेज है दैट इज ऑफ 75%। इसके बारे में डिटेल देखते हैं। According to the amendment of credit guarantee fund micro units scheme as modified by the Ministry of Finance states that the coverage of lenders loss in case of loan default is increased to 75% from 50%. यानी पहले जो ये कितना था, पहले ये रेंज जो है आपकी 50% थी, अब ये बढ़ करके कितनी हो गई है 75% तो होनी ही थी, ठीक है। कोविड नाइन्टीन है तो ये सब चीज़ें तो होती रहेंगी। What is the amount of fund release to state and UTs under Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme? तो मनरेगा स्कीम जो है उसके अंतर्गत यहाँ पर बात करी जाएगी। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को जारी की गई जो धनराशि है वो कितनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, ध्यान रखेंगे आप। और आप मुझे बताएंगे कि मनरेगा जो है, मनरेगा मनरेगा जो है उस मनरेगा में आपको मुझे बताना है कि एक दिन में, एक दिन में कितना, मतलब एक बार में कितने, कम से कम कितने दिनों के रोजगार और इसकी जो राशि है वो बढ़ा दी गई है, वो पेड राशि अब कितनी हो गई है, ये चीज़ भी आप कमेंट सेक्शन में बताइए। मनरेगा में व्यक्ति को कितने दिन का रोजगार देने की बात करी गई है और उसमें अमाउंट भी कितना देने की बात करी गई है, ये भी आप ध्यान करके मुझे बताइए। तो यहाँ पर आंसर इसका देख लेते हैं। इसका आंसर है भैया, इसका आंसर 7300 करोड़, 7300 करोड़ देने की यहाँ पर बात करी गई है। The central government has released 7,300 crore rupees to states and union territories under Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme uh, to li- liquidate pending dues of last financial years, also about the wages dues for the first fortnight of 2021. ठीक है, तो ये ड्यूज को निपटाने के लिए 7,300 करोड़ रुपए का फंड दिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से, सेंटर को भी और स्टेट को भी। Forty fourth session of UNESCO World Heritage Committee 2020 which has scheduled at which has scheduled at Fozo Fuzhou is postponed. The Fuzhou is the city of which country? तो आपको बताना है कि यहाँ पर चौवालीसवां जो सेशन होने, होने वाला था यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी 2020 का, ये पोस्टपोन कर दिया गया जो कि फूजो में होने वाला था। तो आपसे पूछा गया है फूजो जो है वो किस देश में, किस देश का शहर है? तो ये किस देश का शहर है आपको मालूम हो गया होगा नाम से ही, ये है चाइना का। कहाँ का है ये शहर? चाइना का है। इसे पोस्टपोन कर दिया गया है due to COVID nineteen. When was World Heritage Day celebrated? विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है हर साल 18 अप्रैल को। कब मनाया जाता है? एटीन्थ ऑफ अप्रैल। तो World Heritage Day, which is also known as the International Day of Monuments and Sites, is an annual event which is celebrated every year on April 18 to promote awareness. तो किस लिए मनाया जा रहा है ये दिवस? To promote awareness about the diversity of culture heritage of humanity and their volunteer sorry uh, value valuability and the efforts required to their protection and conservation. तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ये जो वर्ल्ड हेरिटेज डे है ये क्यों मनाया जा रहा है। हेरिटेज प्लेसेस जितने भी हैं, जितनी भी हेरिटेज साइट्स हैं, उनको प्रमोट करने के लिए, उनके बारे में जागरूकता अभियान चलाने के लिए, है ना, इन उनको मानवों के प्रति कह सकते हैं कि उनमें भावनाएँ पैदा करने के लिए, उसके लिए एक जागरूकता अभियान चलाया जाए, इन सब चीज़ों के लिए वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाया जा रहा है। और वर्ल्ड हेरिटेज डे जो इस बार मनाया गया है अप्रैल 18 को, 2020 को, इसकी जो थीम है, ये थीम भी आपको याद करना बहुत ज़रूरी है। तो थीम क्या है? थीम है shared culture, shared heritage and share responsibility. ठीक है, तो share culture, shared heritage and shared responsibility. तो ये थीम आपको याद रखना है। तीन चीज़ें हैं, कल्चर, हेरिटेज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, सबके आगे शेयर्ड लगा देना है। Name the first state in the country to get geo tag for community kitchens. आपको सामुदायिक, आपको स्टेट का नाम बताना है। सामुदायिक रसोई के लिए जियो टैग प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है वो आपको बताना है। ठीक है, तो इसका टाई अप भी जो है वो गूगल के साथ हुआ है, गूगल मैप्स के साथ, जिससे कि लोकेशन वो बताई जा सके। तो ये जो राज्य है, ये राज्य है यूपी, उत्तर प्रदेश। तो जो लोग, मैंने कहा लेखपाल की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया कि जियो टैग लेने वाला ये पहला राज्य है। तो क्यों है ये ऐसा, जरा देखते हैं इसको। Uttar Pradesh became the first state in the country to geo tag its 7368 community kitchens and community shelters across 75 districts which produce 12 lakh food packets a day. तो लगभग 7368 कम्युनिटी किचन्स जो कि पूरे 75 डिस्ट्रिक्ट्स में फैले हुए हैं, 12 लाख फूड प्रोडक्ट, फूड जो पैकेट्स हैं वो उनको प्रोड्यूस कर रहे हैं, उनको डिस्ट्रीब्यूट करने की बारी आएगी। तो इसमें लिखा हुआ है ये ऐसा क्यों हो रहा है, due to the sudden onset of COVID nineteen lockdown. तो ऐसा जो है ये जो कोविड नाइन्टीन के चलते जो हुआ है, तमाम सारे लोगों को खाने की समस्या ना हो, जो जो डेली कमाने वाले लोग थे उनको अब खाना कहाँ से पाएंगे, तो ऐसे लोगों के लिए फूड किचन्स जो हैं वो लॉन्च किए गए हैं और सात हज़ार तीन सौ अड़सठ कम्युनिटी किचन्स जो हैं वो बनाए गए हैं, जिनमें करीब बारह लाख फूड पैकेट जो है पर डे बनाया जा रहा है। Yogi Adityanath state government has also tied up with Google to geo map for the location of these establishment through the Google Maps app for ease to beneficiaries. तो आसानी से जो जो लाभार्थी हैं उन तक पहुंचने के लिए गूगल की सहायता, गूगल मैप की सहायता भी इसमें ली जाएगी। Name the super hero who who was used by central government to educate kids how to beat corona virus. उस सुपर हीरो का नाम बताना है जो बच्चों को शिक्षित करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा इस्तेमाल किया गया कोरोना वायरस को कैसे हराया किया गया किया जा रहा है और इसमें समझाया जा रहा है कि कोरोना वायरस को कैसे हराया जाए, ये समझाने की बात करी जा रही है। तो यहाँ पे तमाम सारे आप देख रहे हैं कि सुपर हीरोज़ के नाम लिखे हैं और ये जो सुपर हीरो है ये है वायु। ठीक है, क्या है ना, नाम इस सुपर हीरो का? Vayu. The government of India has designed super hero Vayu to clear queries related to corona virus and to give the healthy tips for kids on how to combat COVID nineteen pandemic. बच्चों का जो ज़्यादातर ध्यान होता है वो कार्टून फिल्म या सुपर हीरोज़ वगैरह में रहता है। माँ आजकल तो बच्चे बड़े शरारती हो गए हैं, तो माता पिता से ज़्यादा वो सुपर हीरोज़ की बात मानते हैं। तो सुपर हीरोज़ इन्हें समझाएंगे कि किस तरीके से कोविड नाइन्टीन की से बचा जा सकता है और वो सुपर हीरो जो है उसका नाम है Vayu. Name the company which has become the first member of India's gas trading platform named India Gas Exchange I G X. उस कंपनी का नाम बताइए जो भारतीय गैस एक्सचेंज यानी आई जी एक्स के नाम से भारत के गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म की पहली सदस्य बन गई है। तो इस कंपनी का नाम है मानिकराम पावर लिमिटेड एम पी एल, जिसको शॉर्ट में क्या कहेंगे एम पी एल। तो gas trading platform of India Energy Exchange has found its first member of Manik Ram Power Limited called the India Gas Exchange I G X. It's will be the India's first gas trading platform. ये भारत का पहला गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है। अगला क्वेश्चन है नेम द प्राइवेट बैंक, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है ये। Name the private bank in India which has launched voice assist voice assistance based banking services on its integrated A L chatbox I P iPal with Amazon Alexa and Google Assistant. तो भारत के उस निजी बैंक का नाम बताना है आपको जिसने अमेजन एलेक्सा और गूगल असिस्टेंट के साथ अपने एकीकृत ए आई चैटबॉक्स आई पाल पर वॉइस असिस्टेंट आधारित बैंकिंग शुरू करी है। तो ये वॉइस यानी आवाज़ पर की के आधार पर जो बैंकिंग सर्विस है ये शुरू करने वाला जो बैंक है ये है ICICI bank, ICICI bank.
तो आईसीआईसीआई बैंक ने ये लॉन्च किया है, आपको ये ध्यान रखना है। उसकी डिटेल ऑलरेडी यहाँ पे क्वेश्चन में भी है, तो इसको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Name the person who has been appointed as the chief justice of Bombay high court. बहुत इंपॉर्टेंट नाम यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। उस व्यक्ति का नाम बताना है जो बॉम्बे उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। ठीक है, जो तैयारी आप कर रहे हैं उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, ये जरूर आएंगे आपके एग्जाम में, इसका ध्यान रखिएगा। तो बॉम्बे उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए गए हैं। कौन नियुक्त किए गए हैं? नियुक्त किए गए हैं दीपंकर दत्ता। क्या नाम है इनका? दीपंकर दत्ता। यहाँ पर दो नाम आपको और देखने को मिलेंगे अभी, वो दो नाम कौन कौन से हैं? यहाँ पे विश्वनाथ और मोहम्मद रफ़ीक के नाम है। क्यों है ये नाम? विश्वनाथ जी को मेघालय हाई कोर्ट और मोहम्मद रफ़ीक जी को उड़ीसा हाई कोर्ट का जज नियुक्त किया गया है। और नियुक्त करने का काम किसने किया है? सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने किया है, जिसके चीफ जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं। और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इस समय कौन है? एस ए बोबडे, ठीक है, यानी शरद अरविंद गोबड़े बोबडे। तो ये माननीय चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, ठीक। तो ये थी आज की इंपॉर्टेंट current affairs जो मैंने आपको यहाँ पर दी। उम्मीद करते हैं कि आपने ये सेशन अच्छी तरीके से सुना होगा। अगर सेशन सुना और पसंद आया तो इसे तुरंत लाइक कर दीजिए और अपने एक दो फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर ज़रूर करिए। मैं चाहता हूँ कि मैक्सिमम शेयर हो, जिससे कि मैं मैक्सिमम बनाने के लिए मोटिवेट हो सकूँ। और किसी क्वेश्चन में कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछिए। जुड़े रहने के लिए पीडीएफ जो है वो ज़रूर पाने के लिए आप नीचे जो कमेंट सेक्शन में नंबर्स लिखे हुए हैं आप इस पर ज़रूर कमेंट करें तो आपको पीडीएफ मिल जाएगी। इसके अलावा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you and have a good day ahead.